हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपनी चैनल study 147 में। आज के लेक्चर के अंदर हम कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठन उनको कवर करेंगे और उनकी हम स्थापना, अध्यक्ष और इनका मुख्यालय कहाँ कहाँ पर है, इन सभी को भी आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, जो कि आने वाले सभी एग्जामों के लिए आज का लेक्चर ये है इम्पोर्टेंट है, जिसमें हम कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठन इनको कवर करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन सा है? संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी 24 अक्टूबर सन 1945, इस दिन इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन आपको यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है कि यह बात कब की है? उन्नीस सौ उनतीस की। उन्नीस सौ उनतीस के अंदर एक राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। किसकी स्थापना की गई थी? राष्ट्र संघ, इसकी स्थापना की गई थी। और इस राष्ट्र संघ की स्थापना इसलिए की गई थी क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, आप सभी को पता है। इस प्रथम विश्व युद्ध के बाद में ऐसा विचार आया कि आगे ऐसा कोई भी विश्व युद्ध ना हो जिससे जनहानि हो, इसीलिए उन्नीस सौ उनतीस के अंदर राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। लेकिन उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक वापस से पुनः विश्व युद्ध जिससे समस्या आ गई थी, यानी द्वितीय विश्व युद्ध हो गया था। द्वितीय विश्व युद्ध था, ये कब चला था? 1939 से 1945। तो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक क्या चला था? द्वितीय विश्व युद्ध चला था। और इसी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में किसकी स्थापना की गई? संयुक्त राष्ट्र संघ की, जो कि 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना की गई। अब जो संयुक्त राष्ट्र संघ है ना, इस संयुक्त राष्ट्र संघ का नाम यह अमेरिका के एक राष्ट्रपति थे जिनका नाम क्या था? Franklin D Roosevelt. तो फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, इन्होंने इस संयुक्त राष्ट्र संघ का नाम दिया था। अब इसकी स्थापना तो 24 अक्टूबर 1945 को हो गई थी, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वह है मैनहट्टन द्वीप पर, जो कि कहाँ पे स्थित है? न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर। तो आपको इसका मुख्यालय ध्यान रखना है कहाँ पे? न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर इसका मुख्यालय। लेकिन कभी-कभी क्या पूछ लेता है, यहाँ पे द्वीप का नाम पूछ लेता है कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसका मुख्यालय कौन से द्वीप पर स्थित है। तो इसका मुख्यालय कौन से द्वीप पर स्थित है? मैनहट्टन द्वीप पर स्थित है। इसके महासचिव है वर्तमान के अंदर कौन है महासचिव? एंटोनियो गुटरेस। जबकि फर्स्ट महासचिव कौन थे? ट्रिगवेली थे, जो कि कहाँ के निवासी थे? नॉर्वे के निवासी थे। यदि इसके वर्तमान में सदस्यों की बात की जाए तो टोटल वर्तमान में एक सौ तिरानवे सदस्य और एक सौ तिरानवे नंबर का सदस्य देश कौन सा बना था इसमें? दक्षिणी सूडान बना था। लेकिन स्थापना के समय सदस्यों की संख्या कितनी थी? टोटल इक्यावन देश जो थे ना, ये स्थापना के समय इसके सदस्य थे। इन इक्यावन देशों के अंदर से जो 50 देश थे, इन 50 देशों ने तो क्या हुआ था कि जब इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, तो उस टाइम पे इन सभी सदस्यों ने क्या किया था कि इस पर हस्ताक्षर कर दिए थे। लेकिन एक देश था पोलैंड, ये जो पोलैंड देश था ना, इस पोलैंड ने जब इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, उस टाइम पर इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। तो क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में क्या पूछ लेता है कि जब संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी तब एकमात्र ऐसा कौन सा देश था जिसने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे, तो वह कौन सा देश था? पोलैंड देश था। और एक और क्वेश्चन बन जाता है कि जो भारत था यह संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब से बना हुआ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य जब से इसकी स्थापना हुई थी 1945 के अंदर, तब से लेके वर्तमान तक भारत जो है यह संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना हुआ है। चलिए आगे हम बात करते हैं इसका उद्देश्य। उद्देश्य जो है यह विश्व में युद्ध को रोकना, मानव अधिकारों की रक्षा करना, अंतर्राष्ट्रीय कानून को निभाने की प्रक्रिया, यानी जो मैंने अभी शुरू में बताया था कि जो द्वितीय विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, ऐसे विश्व युद्ध को रोकने के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय ये संयुक्त राष्ट्र संघ है इसकी स्थापना की गई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसके टोटल कितने? छह अंग है। ये छह अंग ध्यान रखने आपको। कितने अंग है टोटल? छह अंग। यदि मैं इनकी बात करूं कि ये छह अंग कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला आता है संयुक्त राष्ट्र महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद, न्यास परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और एक है सचिवालय। यहीं पे आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है इसकी यदि मैं पहला, पहली महिला अध्यक्ष की बात करूं तो फर्स्ट महिला अध्यक्ष, ये फर्स्ट महिला अध्यक्ष कौन हो जाएगी? Vijay Lakshmi Pandit. Most important question है। विजय लक्ष्मी जो पंडित है यह थी संयुक्त राष्ट्र महासभा, इसकी पहली महिला अध्यक्ष। सुरक्षा परिषद की यदि मैं बात करूं तो जो सुरक्षा परिषद है यह विश्व में शांति और सुरक्षा बनाए रखने की जिम्मेदारी इस सुरक्षा परिषद को सौंपी गई थी। इस जो सुरक्षा परिषद है इसमें अमेरिकी, यदि मैं यहाँ पे लिख दूं, एक तो हो गया अपने पास में अमेरिका हो गया, एक हो गया अपने पास में रूस हो गया, एक हो जाता है अपने पास में चीन हो गया, फ्रांस और ब्रिटेन, फ्रांस प्लस ब्रिटेन। ये जो पांच देश हैं, यह पांच देश इसके कैसे स्थायी सदस्य है, जबकि दस जो है ये होते हैं अस्थायी सदस्य होते हैं। इसी के अलावा एक होती है आर्थिक और सामाजिक परिषद, एक और ध्यान रखनी है आपको यहाँ पे न्यास परिषद। ये न्यास परिषद इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी क्योंकि 1 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे से इसका जो संचालन था यानी इसका जो कार्य करना था यह इसको बंद कर दिया गया था। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के टोटल छह अंग है, लेकिन उसमें से न्यास परिषद इसको समाप्त कर दिया गया। एक है अपने पास में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, जिसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? द हेग नीदरलैंड के अंदर स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की यदि मैं बात करूं तो इसकी दो आधिकारिक भाषा है। अब ये दो आधिकारिक भाषा कौन सी है जिसके अंदर जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ये कार्य करता है, तो ये होती है, एक तो अपने पास में होती है अंग्रेजी, और एक है अपनी फ्रेंच भाषा। तो यह दो कार्यकारी भाषा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अंदर यदि मैं न्यायाधीशों की बात करूं तो इसमें न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? टोटल इसके अंदर पंद्रह न्यायाधीश होते हैं और इन पंद्रह न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना होता है? नौ वर्ष का कार्यकाल होता है। लेकिन इन पंद्रह न्यायाधीशों के अंदर जो एक तिहाई न्यायाधीश है, एक तिहाई का मतलब टोटल जो पांच न्यायाधीश है, इन पांच न्यायाधीश का कार्यकाल तीन वर्ष के अंदर समाप्त हो जाता है। यानी तीन वर्ष के बाद में जो है पांच न्यायाधीश यह अवकाश अवकाश ग्रहण कर लेते हैं और उसके स्थान पर नए न्यायाधीश जो है यह इस अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अंदर शामिल हो जाते हैं। नेक्स्ट है अपने पास में सचिवालय। तो ये टोटल छह अंग है। यदि मैं संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषा की बात करूं तो ये कौन सी हो जाएगी? अंग्रेजी और फ्रांस। अंग्रेजी और फ्रांस जो है ये संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या है? कार्यकारी भाषा है। जैसे मैंने अभी बताया था यहाँ पे जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इसकी कार्यकारी भाषा यानी जिसके अंदर ये कार्य करता है, एक तो है अंग्रेजी है और एक है अपने पास में फ्रेंच। तो अंग्रेजी और फ्रेंच यह जो तो है ना, यह दो इसकी कार्यकारी भाषा है, जबकि इसके अलावा रूसी भाषा, चीनी, स्पेनिश और अरबी, टोटल छह भाषाएं जो है इसकी आधिकारिक भाषा है। एक और बात ध्यान रखनी है कि संयुक्त राष्ट्र के ध्वज इसको सन 1947 के अंदर अपनाया गया था, यानी अधिकृत किया गया था। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहा है यही है संयुक्त राष्ट्र का ध्वज जिसको सन 1947 के अंदर अपनाया गया। चलिए आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट संगठन की। तो नेक्स्ट संगठन आता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और एक है अपने पास में विश्व बैंक। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और जो विश्व बैंक है इन दोनों की स्थापना हुई थी सन 1944 के अंदर। और 1944 के अंदर एक हुआ था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, जो कि कहाँ पे? अमेरिका के न्यू हैम्पशायर द्वीप के अंदर किया गया था। तो अमेरिका का जो द्वीप है जिसका नाम क्या है? न्यू हैम्पशायर द्वीप, इसी द्वीप पर ब्रेटन वुड्स सम्मेलन इसकी स्थापना की, यानी ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जो कब किया गया था? 1944 के अंदर, जिसके अंदर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और एक है अपने पास में विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक, इन दोनों की स्थापना इसके अंदर की गई थी। चलिए दोनों को हम थोड़ा डिटेल से कवर कर लेते हैं। जैसे अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्रा कोष है इसकी स्थापना हुई थी 27 दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। अब मैंने यहाँ पे बताया कि इनकी स्थापना जो है यह तो 1944 के अंदर की गई थी, लेकिन यहाँ पे आईएमएफ की स्थापना 1945 कैसे हो गई? क्यों? क्योंकि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो हुआ था ये कब हुआ था? 1944 के अंदर। उसी टाइम पे घोषणा की गई थी एक तो अपने पास में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और एक अपने पास में विश्व बैंक, इन दोनों की स्थापना की गई। लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है इस पर हस्ताक्षर करके जितने भी इसमें शामिल सदस्य देश थे इन्होंने इस पर स्थापना करके इस पर हस्ताक्षर करके इसकी स्थापना कब की गई थी? 27 दिसंबर सन 1945 को इसकी स्थापना कर दी गई थी।
मुख्यालय इसका वॉशिंगटन डीसी के अंदर, जो कि कहाँ पे स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर। अध्यक्ष थे क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, जो कि बुल्गारिया के निवासी है। देश भी याद रखना है इसका कि जो बुल्गारिया के निवासी है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, यह आईएमएफ के अध्यक्ष है। सदस्य देशों की संख्या इसमें टोटल 190 सदस्य देश है और एंडोरा जो था यह 190वां सदस्य देश बना हुआ था। इसी के अलावा यदि पहले डिप्टिंग डिप्टिंग मैनेजिंग डायरेक्टर की बात की जाए तो यह कौन बने? गीता गोपीनाथ। आईएमएफ की मुद्रा कौन सी है? एसडीआर। एसडीआर की यदि फुल फॉर्म की बात की जाए तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? स्पेशल ड्राइंग राइट, जिसे हम क्या कहा जाता है? पेपर गोल्ड भी कहते हैं। यानी जो एसडीआर है इसे पेपर गोल्ड भी कहते हैं और इसके अंदर टोटल पांच मुद्राएं शामिल है। अब ये पांच मुद्राएं कौन-कौन सी है? एक तो आ जाती है अपने पास में डॉलर, जो कि अमेरिका की मुद्रा है, पाउंड इंग्लैंड की मुद्रा है, यूरो कहाँ की है? यूरोपियन यूनियन की, येन जापान की मुद्रा है, युआन जो है यह चीन की मुद्रा है। इसे युआन को एक और नाम से जाना जाता है, यानी जो युआन है चीन की मुद्रा है, इसी का नया नाम क्या कर दिया गया है? रेमेनबी भी कर दिया गया था। इसी के अलावा यदि विश्व बैंक की बात की जाए तो विश्व बैंक की स्थापना 1944 के अंदर हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे? जहाँ पे आईएमएफ का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी के अंदर, सेम वहीं पे अपने वर्ल्ड बैंक का भी मुख्यालय। अध्यक्ष जो है यह है डेविस मालपस। तो डेविड मालपस ये हो जाएंगे विश्व बैंक के अध्यक्ष। सदस्य देश कितने? एक सौ नवासी सदस्य देश थे। विश्व बैंक इसके अंदर टोटल पांच अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का समूह है, यानी जो विश्व बैंक है इसमें टोटल पांच संगठन है। अब ये पांच संगठन कौन-कौन से हैं? एक तो आता है अपने पास में international international bank for reconstruction and development, जिसे कहा जाता है आईबीआरडी। इसकी स्थापना 1945 के अंदर हुई थी। एक अपने पास में इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉरपोरेशन यानी आईएफसी, जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी। इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन यानी आईडीए की स्थापना 1960 में हुई थी। और मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी यानी एमआईजीए की स्थापना 1988 के अंदर हुई थी। और international centre for the settlement of investment disputes यानी आई आई सी एस I D, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1966 के अंदर हुई थी। तो क्वेश्चन कभी-कभी क्या पूछ लेता है कि जो विश्व बैंक है यह विश्व बैंक कितने संगठनों का समूह है? तो ऑप्शन में आ जाता है तीन समूह, चार समूह, पांच। तो टोटल ये पांच संगठनों का एक समूह है। अब यदि इनके उद्देश्य की बात की जाए तो एक तो है अपने पास में विश्व बैंक। विश्व बैंक यह नीति सुधार कार्यक्रम और परियोजनाओं के लिए ऋण देता है। तो किस किस के लिए ऋण देता है विश्व बैंक? एक तो आता है नीति सुधार कार्यक्रम और एक है जो प्रमुख परियोजनाएं होती है उनके लिए विश्व बैंक ऋण देता है। जबकि एक है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे क्या कहा जाता है? आईएमएफ। यह ओनली फॉर नीति सुधार कार्यक्रमों के लिए ही ऋण देते हैं। तो यह थे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और एक था विश्व बैंक। चलिए नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं सार्क की।
कौन सा समूह आ जाता है अपने पास में? सार्क, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है? South Asian Association for Regional Cooperation. ये होता है अपने पास में सार्क, जिसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? काठमांडू, नेपाल के अंदर इसका मुख्यालय स्थित है। यदि इसके महासचिव की बात की जाए तो श्री एसाला रुआन वीराकुन ये हो जाएंगे अपने पास में जो सार्क है इसके महासचिव। यदि इसके सदस्य देशों की बात की जाए तो इसमें टोटल 8 सदस्य देश शामिल हैं, जो कि अपनी जो भारत है, भारत और इसके जो कुछ पड़ोसी, पड़ोसी देश थे, यह इसके सदस्य देश हो जाएंगे। यदि मैं बात करूं तो एक तो हो जाता है अपने पास में पाकिस्तान, जो कि सार्क का सदस्य देश है। यहाँ पे आ जाता है नेपाल, एक आ जाता है अपने पास में भूटान हो गया, यहाँ पे स्थित है बांग्लादेश। नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा एक श्रीलंका, इसी के अलावा एक यहाँ पे इंडिया हो गया। यदि ऊपर की तरफ देखेंगे तो ऊपर यहाँ पे एक है अफगानिस्तान, यह अफगानिस्तान भी इसका सदस्य देश है। और नीचे यहाँ पे एक और देश है जिसका नाम क्या है? मालदीव। तो टोटल कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी टोटल 8 जो है ये इसके क्या है? सदस्य देश है। यदि इसके उद्देश्य की बात की जाए तो इसका उद्देश्य है दक्षिण एशिया में जो रहने वाले लोग हैं इनके जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाना और कल्याण को बढ़ावा देना। तो इसी के लिए इसकी स्थापना की गई थी, सार्क की स्थापना। तो बस आपको इतना सा ध्यान रखना है कि सार्क की स्थापना हुई थी 8 दिसंबर सन उन्नीस सौ पिचासी को। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? काठमांडू, नेपाल के अंदर इसका मुख्यालय है। और सदस्य देश को टोटल कितने हैं? 8 सदस्य देश हैं। कौन कौन से? अपना भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया। इसी के अलावा बांग्लादेश, नीचे चलते हैं श्रीलंका, एक है मालदीव और एक सबसे ऊपर की तरफ क्या दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे? अफगानिस्तान दिखाई दे रहा है। तो ये टोटल 8 जो है ये इसके सदस्य देश है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं आगे बिम्स्टेक की। बिम्स्टेक इसके फुल फॉर्म की बात की जाए तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative for the Multi Sectoral Technical and the Economic Cooperation. ये हो जाएगी बिम्स्टेक की फुल फॉर्म। बिम्स्टेक जो है इसकी स्थापना हुई थी 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे, इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी और मुख्यालय इसका ढाका, जो कि कहाँ पे स्थित है? बांग्लादेश के अंदर। महासचिव है इसके तेंजिन लेकपेल, और तेंजिन लेकपेल जो है यह कहाँ के निवासी है? भूटान के निवासी है। यदि इसके सदस्य देशों की बात की जाए तो इसके टोटल सदस्य देश कितने हैं? 7 इसके सदस्य देश हैं। अब ये 7 सदस्य देश कौन-कौन से हो गए? नेपाल हो गया अपने पास में, भूटान हो गया, बांग्लादेश हो गया, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक म्यांमार दिखाई दे रहा है। यदि नीचे की तरफ देखते हैं तो थाईलैंड हो गया अपने पास में, एक हो गया अपने पास में इंडिया और एक अपने पास में श्रीलंका। तो ये टोटल कितने इसके 7 सदस्य देश है। कौन-कौन से? बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, थाईलैंड, श्रीलंका और एक हो जाता है अपने पास में म्यांमार। तो ये टोटल जो है ये इसके सदस्य देश हैं। यदि हम आगे बात करें कि नेक्स्ट संगठन कौन-कौन सा है, तो नेक्स्ट संगठन के अंदर आपको दिखाई देगा यहाँ पे आसियान। आसियान जिसकी फुल फॉर्म क्या है? Association of the South East Asian Nation. इसकी स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ, यानी 8 अगस्त 1967 इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? जकार्ता इंडोनेशिया के अंदर। तो जकार्ता इंडोनेशिया, यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा? मुख्यालय हो जाएगा। और महासचिव है लिम जोक होई, ये इसके महासचिव है। यदि संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों की बात की जाए तो इसमें टोटल सदस्य देश कितने हैं? 10 इसके सदस्य देश हो जाएंगे। टोटल यहाँ पे आपको एक तो मैप में भी दिखाई दे रहा है जो सदस्य देश है, ये इसके अंदर आपको मैप में भी दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे इनके नाम भी लिखे हुए, जैसे हो गया Thailand, Vietnam, Cambodia, Laos, Indonesia, Philippines, Malaysia, Brunei, Myanmar और एक अपने पास में सिंगापुर। तो ये टोटल 10 जो है ये है इसके आसियान के सदस्य देश हो जाएंगे। ये जो इसके आसियान के सदस्य देश है ना, इनको याद करने की एक ट्रिक भी होती है। वो ट्रिक यदि मैं आपको बताऊं तो अपने क्या होता था कि अभी कोविड चल रहा है, तो कोविड के अंदर क्या हो रहा है कि जो भी स्टडी हो रही है वो कैसी हो रही है, ऑनलाइन हो रही है। ऐसे ही यदि मैं इसकी ट्रिक की बात की जाए तो इसकी ट्रिक होती है अपने पास में टीवी, टीवी क्लिप एमबीबीएस की किस पे दिखाई जाती है, अपने पास में टीवी पर दिखाई जाती है। यानी एमबीबीएस की क्लिप टीवी पर दिखाई जाती है। यानी टी से मिल जाएगा अपने पास में थाईलैंड, वी से वियतनाम, सी यानी क्लिप के अंदर सी से कंबोडिया, एल से लाओस, आई से इंडोनेशिया, पी से हो जाएगा फिलीपींस, एम से हो जाएगा अपने पास में मलेशिया, बी से ब्रुनई, बी से हो जाता है अपने पास में से जिसका नाम क्या कर दिया गया है अभी, म्यांमार कर दिया गया है, और एस से हो जाता है अपने पास में सिंगापुर। तो यह हो जाएगी आसियान के सदस्य देशों को याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक। चलिए नेक्स्ट अपन आगे इसी संगठन के आसियान जो है, आसियान यह एक, चलिए नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं आसियान के आगे कौन सा संगठन हो जाएगा अपने पास में, एससीओ। एससीओ जिसे क्या कहा जाता है, शंघाई सहयोग संगठन, ये हो जाएगा अपने पास में एससीओ, जिसकी फुल फॉर्म होती है शंघाई सहयोग संगठन। इसकी स्थापना हुई थी सन 2001 के अंदर। शंघाई सहयोग संगठन का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? इसका मुख्यालय ध्यान देना है शंघाई के अंदर नहीं है, इसका मुख्यालय है बीजिंग चाइना के अंदर स्थित है। और इसके महासचिव कौन हो जाएंगे? झांग मिंग। तो झांग मिंग ये हो जाएंगे एससीओ यानी शंघाई सहयोग संगठन के महासचिव। यदि इसके अंदर मेंबर की बात की जाए तो एससीओ के सदस्य देश टोटल कितने हैं? 8 इसके सदस्य देश है। जैसे अपने पास में हो गया चाइना हो गया, कजाकिस्तान हो गया, किर्गिस्तान हो गया, रसिया हो गया, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान।
तो ये टोटल इसके आठ सदस्य देश है। इसको भी याद करने की ट्रिक क्या है? ट्रिक नहीं है, इसमें सिंपल सा ऐसे मान लो कि एससीओ के जितने भी सदस्य देश होते हैं उनके अंदर लास्ट में क्या दिखाई दे रहा है? आपको तान दिखाई दे रहा है, तान। जैसे कजाकिस्तान लास्ट में तान दिखाई दे रहा है, किर्गिस्तान ऐसे यदि इसमें दिखाई दे रहा है, इसमें दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पे तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। इंडिया की बात की जाए तो इंडिया को हम क्या कहते हैं? हिंदुस्तान भी कहते हैं, तो हिंदुस्तान हो गया, पाकिस्तान, यानी सभी के लास्ट में आपको क्या दिखाई दे रहा है? तान दिखाई दे रहा है। लेकिन बस ओनली फॉर चाइना और एक है रसिया, इन दोनों के लास्ट में तान का साउंड नहीं आएगा। बाकी जितनी भी कंट्री है उनमें तान का साउंड आएगा, जैसे Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, India के अंदर हम हिंदुस्तान। तो ये हो जाएगा अपने पास में एससीओ। चलिए नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं, ब्रिक्स की बात करते हैं। यदि ब्रिक्स की बात की जाए तो ब्रिक्स जो है इसकी अवधारणा दी गई थी सन 2001 के अंदर। एक तो थे अपने पास में गोल्डमैन साक्स, गोल्डमैन साक्स और एक है जिम ओनियल। इन दोनों ने ब्रिक्स की अवधारणा कब दी थी? 2001 के अंदर इसकी अवधारणा दी दी थी। लेकिन यदि इसकी स्थापना की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी सन 2006 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। और ब्रिक्स का जो पहला शिखर सम्मेलन है यह 2009 के अंदर आयोजित हुआ था। कहाँ पे आयोजित हुआ था इसका आयोजन? येकिंतबर्ग रूस के अंदर। तो येकिंतबर्ग रूस, जहाँ पे ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन 2009 के अंदर इसका आयोजन किया गया। ध्यान देना है, जब ब्रिक्स के इसका ये जो अपने पास में ब्रिक्स है इसकी स्थापना की गई थी उस समय ओनली फॉर इसके अंदर टोटल कितनी, चार ही कंट्री शामिल थी। टोटल कितनी कंट्री इसके अंदर शामिल थी? चार कंपनी शामिल थी। इसीलिए इसे क्या कहा जाता था? ब्रिक कहा जाता था, ये ब्रिक कहा जाता था। लेकिन सन 2010 के अंदर जो दक्षिणी अफ्रीका है यह भी इसके अंदर शामिल हो गया और जैसे ही दक्षिणी अफ्रीका शामिल हुआ इसे क्या कहा जाने लगा? ब्रिक्स कहा जाने लगा। अब ब्रिक्स के अंदर यदि मैं कंट्री की बात की जाए कि इसके अंदर टोटल कितनी कंट्रियां शामिल है, तो इसमें पांच कंट्रियां शामिल है जो कि इसके नाम से ही पता चल रहा है। जैसे अपने पास में ब्रिक में बी से मिल जाएगा अपने पास में ब्राजील हो गया, आर से मिलके बन जाएगा रसिया, आई से अपना देश हो जाता है इंडिया। यदि सी से बात की जाए तो सी से मिलके बन जाएगा चाइना और एस, एस से मिल जाएगा अपने पास में साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका जो है इसको बस 2010 के अंदर जोड़ा गया था। एक और ध्यान रखना है कि जो ब्रिक्स संगठन है इसकी मुद्रा को क्या कहा जाता है? फाइव आर मुद्रा के नाम से भी जाना जाता है। इसके महासचिव है झांग मिंग और मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? शंघाई चीन के अंदर इसका मुख्यालय है। ब्रिक्स के सन 2021 के अंदर तेरहवें नंबर की बैठक हुई थी जिसका आयोजन भारत के द्वारा किया गया और दो हज़ार ते-, 2021 के अंदर जो तेरहवीं बैठक का आयोजन किया गया था उस समय इसकी थीम थी ब्रिक एट the rate 15। जबकि 2022 के अंदर जो चौदहवें नंबर की ब्रिक्स है इसकी बैठक का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? चाइना के अंदर किया जाएगा। याद करने की भी सिंपल सी ट्रिक है कि जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो इंडिया है, इंडिया ने कब की की थी इसकी बैठक का आयोजन? 2021 के अंदर। 2022 के अंदर फिर कौन करेगा? चाइना कर रहा है। अभी मैंने बताया था कि चौदहवें नंबर की जो बैठक है इसका आयोजन चाइना के द्वारा किया जाएगा। 2023 के अंदर कौन करेगा? साउथ अफ्रीका करेगा। फिर 2024 के अंदर वापस से कौन कर लेगा अपने पास में? ये ब्राजील 2024 के अंदर। रसिया की बात की जाए तो यह 2025 के अंदर। और भारत जो है यह पुनः इसकी बैठक का आयोजन कब करेगा? फिर 2026 के अंदर। तो इस प्रकार से इन बैठकों का जो क्रम है यह चलता रहता है ब्रिक्स के अंदर। यहीं पे एक और ध्यान देना है कि जो ब्रिक्स है, इसी ब्रिक्स के एक बैंक है जिसका नाम क्या है? New development bank. New development bank यह हो जाएगी ब्रिक्स के बैंक। इससे जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसकी स्थापना की गई थी 2014 के अंदर और इसका मुख्यालय भी कहाँ पे स्थित है? शंघाई चीन के अंदर इसका मुख्यालय। जैसे अपने पास में मैंने भी बताया था जो ब्रिक्स है, इस ब्रिक्स का मुख्यालय भी कहाँ पे स्थित है? शंघाई चीन के अंदर इसका मुख्यालय। और इसकी स्थापना ब्रिक्स की कब हुई थी? 2006 के अंदर। ऐसे जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसकी स्थापना हुई थी 2014 के अंदर, मुख्यालय इसका शंघाई चीन के अंदर। यदि सदस्य देश की बात की जाए तो इसमें टोटल 9 सदस्य देश है और नौवां देश कौन सा हो जाएगा? मिस्र। अध्यक्ष है इसके मार्कोस ट्रायोजा। चलिए नेक्स्ट संगठन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट संगठन है अपने पास में नाटो। नाटो के सबसे पहले तो आपको एक तो इसके फुल फॉर्म ध्यान रखनी है। नाटो की फुल फॉर्म क्या होती है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना की गई थी कि जब विश्व युद्ध की घटना हुई थी, दूसरा विश्व युद्ध हुआ था, तो उसके बाद में पूरी दुनिया जो थी यह भयभीत हो गई थी और पूरा विश्व यही चाहता था कि ऐसी घटना दोबारा नहीं हो। इसीलिए नाटो जो है इसकी स्थापना की गई थी। और इसकी स्थापना किसने की गई थी? 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे हैरी एस ट्रूमैन ने। तो अमेरिका के राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन, इन्होंने 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की स्थापना की गई थी। तो बस यही ध्यान रखना आपको कि जो नाटो है यह अमेरिका का एक संगठन है। नाटो के अंदर टोटल देशों की बात की जाए तो इसमें टोटल 30 देश जो है यह शामिल है। लेकिन अभी हाल ही में क्या हुआ, अमेरिका जो है इसने एक तो फिनलैंड देश और एक स्वीडन देश, इनको भी नाटो के अंदर शामिल होने का समर्थन किया है। जैसे ये फिनलैंड और एक स्वीडन, ये दोनों यदि नाटो के अंदर शामिल हो जाते हैं, वैसे तो हो जाएंगे, तो होने के बाद में इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी हो जाएगी? 32 सदस्य देश इसके अंदर हो जाएंगे। नाटो का मुख्यालय है ब्रुसेल्स बेल्जियम के अंदर और इसके महासचिव कौन है? जेंस स्टोल्टनबर्ग। और एक हुआ था, आपको यहाँ पे एक और बात ध्यान रखनी है, एक हुआ था मिन्स्क समझौता जो कि 2014 के अंदर हुआ था और ये किसके बीच में हुआ था? यह बेलारूस के अंदर हुआ था और रूस और जो यूक्रेन है इन दोनों के मध्य मिन्स्क समझौता किया गया था सन 2014 के अंदर। यहाँ पे आपको एक फोटो दिखाई दे रही है जिसमें जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नाटो जो है, इस नाटो के अंदर शामिल जितने भी सदस्य देश हैं उनकी आपको यहाँ पे एक लिस्ट दे रखी है, यानी उन्नीस सौ उनचास के अंदर कौन से देश शामिल हुए, सबसे लास्ट के अंदर 2020 के अंदर एक शामिल हुआ था जिस देश का नाम क्या था, नॉर्थ मैसेडोनिया, जो कि 2020 के अंदर शामिल हुआ था। 2017 के अंदर मोंटेनेग्रो यह शामिल किया गया था। तो यह एक पूरी लिस्ट है। सबसे पहले आपको यही ध्यान रख लेना है कि 2020 के अंदर इसका 30वें नंबर का जो सदस्य देश है यह शामिल हुआ था अपने पास में नॉर्थ मैसेडोनिया, जबकि इकतीसवें नंबर का हो जाएगा फिनलैंड और बत्तीसवें नंबर का कौन सा हो जाएगा अपने पास में स्वीडन देश हो जाएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं एडीबी की। एडीबी जिसके फुल फॉर्म क्या होती है, एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसकी स्थापना हुई थी 1966 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। सदस्य देशों की बात की जाए तो टोटल इसके अंदर अड़सठ जो है यह सदस्य देश है। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, इसका मुख्यालय है मनीला फिलीपींस के अंदर। और महासचिव की बात की जाए तो यह महासचिव है मातसकु असकावा, ये हो जाएंगे अपने पास में एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष। चलिए नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं। एक तो अपने पास में W H O. W H O की फुल फॉर्म क्या होती है, वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, ये होती है अपने पास में डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म। और एक है अपने पास में W T O. W T O की फुल फॉर्म क्या होती है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। यदि मैं डब्ल्यू एच ओ की बात की जाए तो वर्ल्ड हेल्थ यानी नाम से ही पता चल रहा है यह हेल्थ से रिलेटेड जो भी कार्य करता है वह डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किए जाते हैं, जिसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। और इसमें सदस्य देश टोटल कितने हैं, एक सौ चौरानवे इसके अंदर सदस्य देश है। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है इसका, जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर इसका मुख्यालय। और महासचिव कौन है, यह है डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम। तो डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम यह हो जाएंगे अपने पास में डब्ल्यू एच ओ के महासचिव। जबकि एक है डब्ल्यू टी ओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पचानवे के अंदर, मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। सदस्य देश की बात की जाए तो इसमें टोटल एक सौ चौसठ जो है यह सदस्य देश है और अफगानिस्तान जो है यह नवीनतम इसका सदस्य देश है। यदि इसके महासचिव की बात की जाए तो नागोजी ओंकाजा इवेला ये हो जाएंगे डब्ल्यू टी ओ के महासचिव, जो कि कहाँ के निवासी हैं, नाइजीरिया के ये निवासी है। तो नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं आई ए ई ए की, यानी अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी। इसकी फुल फॉर्म की बात की जाए तो इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ये हो जाएगी इसकी फुल फॉर्म। स्थापना हुई थी 21 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो परमाणु ऊर्जा एजेंसी है इसका मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रेलिया के अंदर।
सदस्य देश है टोटल एक सौ तिहत्तर सदस्य देश है और महासचिव कौन है? राफेल मारियानो ग्रासी, ये हो जाएंगे इसके महासचिव। यदि इसके उद्देश्य की बात की जाए तो विश्व में परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण उपयोग सुनिश्चित करना, यही हो जाएगा इसका उद्देश्य। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं इंटरपोल की बात करते हैं। इंटरपोल जो है इसकी स्थापना 1923 के अंदर हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? लियोन फ्रांस के अंदर इसका मुख्यालय है। जबकि इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? टोटल एक सौ चौरानवे इसके अंदर सदस्य देश है। महासचिव इसके अहमद नासिर अल रहीसी, जो कि इंटरपोल इसके वर्तमान के अंदर महासचिव है। इंटरपोल जो है तो इंटरपोल का मिशन दुनिया भर की जितनी भी पुलिस है इसके द्वारा अपराध को रोकना और उससे लड़ने के लिए, यानी पूरे विश्व के अंदर अपराध को रोकने के लिए इस इंटरपोल का निर्माण किया गया। यानी यह एक प्रकार की क्या है? पुलिस है, जिसकी फुल फॉर्म क्या है इंटरपोल की? अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, ये हो जाएगी इंटरपोल। नेक्स्ट अपने पास में आईएलओ। आईएलओ की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, यानी ये श्रम से संबंधित है, यानी जो भी विश्व के जितने भी श्रमिक है उनके लिए रोजगार उपलब्ध करवाना, रोजगार के जो लक्ष्य है उनको प्राप्त करना, तो इसका संबंध किससे हो जाएगा अपने पास में? आईएलओ से। इसकी स्थापना हुई थी 11 अप्रैल 1919 को और मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। इसमें शामिल सदस्य देशों की संख्या एक सौ सत्तासी और महासचिव है वर्तमान में गिलबर्ट हॉगबो। ऐसे अपने पास में है एक आईएयू यानी अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ, जिसके फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन। इसकी स्थापना हुई थी 1919 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी और मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? पेरिस फ्रांस के अंदर इसका मुख्यालय। यदि इसके सदस्य देशों की बात की जाए तो इसमें शामिल है टोटल बयासी सदस्य देश। तो यह था अपने पास में आईएलओ और एक है आईएयू यानी अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। चलिए नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं यूनिसेफ की। यूनिसेफ की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड और इसकी स्थापना हुई थी 11 दिसंबर सन 1946। इस दिन इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? न्यूयॉर्क के अंदर। सदस्य देश है टोटल एक सौ इक्यानवे इसके अंदर सदस्य देश है और इसके महासचिव कौन है? कैथरीन रसेल है, जो कि यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड इसके महासचिव है। अब यूनिसेफ इसका नाम देखने पे पता चल रहा है चिल्ड्रन फंड, यानी यूनिसेफ जो है यह बच्चों के स्वास्थ्य से संबंधित, बच्चों के खाने से संबंधित या फिर उनकी शिक्षा से संबंधित कार्य यह यूनिसेफ के द्वारा किया जाता है। एक आता है अपने पास में यूएनडीपी। यूएनडीपी की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसकी स्थापना हुई थी 1965 के अंदर और इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? न्यूयॉर्क के अंदर। सदस्य देश है टोटल 177 और इसके महासचिव कौन है? एच एम स्टेनर, जो कि इसके महासचिव है। तो ये हो जाएगा अपने पास में यूएनडीपी।
चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं। एक है अपने पास में अंकटाड। अंकटाड की फुल फॉर्म होती है United Nation Conference on Trade and Development. UNCTAD जो है इसकी स्थापना की गई थी सन 1964 के अंदर। मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। सदस्य देशों की बात की जाए तो एक सौ पचानवे इसके अंदर सदस्य देश है और महासचिव है रिबेका ग्रीनस्पैन। तो रिबेका ग्रीनस्पैन यह अंकटाड के महासचिव है। यदि मैं अंकटाड की बात करूं तो अंकटाड की स्थापना का मुख्य उद्देश्य यही था कि जैसे व्यापार हो गया, व्यापार में सहायता करना, परिवहन के अंदर, वित्त या फिर टेक्नोलॉजी, इन सभी पहलुओं के ऊपर नीति बनाना, नीति तैयार करना, परियोजना बनाना, ये सभी कार्य किसके द्वारा किया जाता है? अंकटाड के द्वारा किया जाता है। और एक अपने पास में UNHRC, जिसे कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, यानी United Nation Human Right Council, जिसकी स्थापना 15 मार्च सन 2006 के अंदर की गई थी और मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। टोटल इसके अंदर सदस्य देशों की संख्या कितनी हो जाएगी? सैंतालीस। चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं F A O. F A O जिसकी फुल फॉर्म होती है Food and Agriculture Organisation of the United Nation, यानी खाद्य एवं कृषि संगठन। ये हो जाएगी एफ ए ओ की फुल फॉर्म। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 16 अप्रैल सन 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। सदस्य देश है एक सौ चौरानवे। मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? रोम इटली के अंदर। तो रोम इटली के अंदर इसका क्या हो जाएगा? मुख्यालय। और यहीं पे आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि जो रोम है यह रोम कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो रोम जो है यह टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। यदि महासचिव की बात की जाए तो क्यू डोंगियो ये हो जाएंगे इसके महासचिव। एक आता है अपने पास में रेड क्रॉस। रेड क्रॉस जो है इसकी स्थापना हेनरी ड्यूनेंट ने रेड क्रॉस जो है इसकी शुरुआत की थी। और इसकी स्थापना कब की गई थी हेनरी ड्यूनेंट के द्वारा? अठारह के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। और जो विश्व रेड क्रॉस दिवस है यह हर साल मनाया जाता है 8 मई को। यदि रेड क्रॉस की बात की जाए तो रेड क्रॉस को 3 बार जो है ये शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। और शांति का ये नोबेल पुरस्कार कब कब मिला? 1917 के अंदर, 1944 के अंदर और एक मिला था उन्नीस के अंदर। तो इन टोटल 3 बार जो रेड क्रॉस है इसको शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। चलिए अपने पास में लास्ट संगठन की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट संगठन कौन हो जाएगा? यूनेस्को। यूनेस्को के द्वारा विश्व के जो सांस्कृतिक और प्राकृतिक स्थान है इनके संरक्षण के दृष्टिकोण से इनको विश्व के धरोहर के धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दी जाती है। ये दी जाती है यूनेस्को के द्वारा। यदि यूनेस्को की बात की जाए तो यूनेस्को की फुल फॉर्म ध्यान रखनी है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. ये हो जाएगी इसकी फुल फॉर्म, और इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर सन 1945, इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय है पेरिस फ्रांस के अंदर और इसके वर्तमान में महानिदेशक कौन है? आंद्रे अजोले जो है यह इसके वर्तमान में महानिदेशक है। यदि पहले महानिदेशक की बात की जाए तो ये कौन है? जूलियन हक्सेल, जो कि इसके पहले महानिदेशक है। यूनेस्को के अंदर वर्तमान में टोटल कि, कितनी कुल मिलाकर 40 जो है यह विश्व विरासत स्थल है। तो वर्तमान के अंदर भारत के अंदर कुल 40 विश्व विरासत स्थल है। 40वें नंबर की बात की जाए तो 40वें नंबर की यूनेस्को विश्व विरासत स्थल का नाम क्या है? धोलावीरा, जो कि कहाँ पे स्थित है? गुजरात के अंदर। अब इनमें से भी 32 जो है ये सांस्कृतिक है, 7 प्राकृतिक है और एक है मिश्रित। तो ये मिला के टोटल कितनी हो गई? 40 विश्व विरासत स्थल जो कि किसके हैं? यूनेस्को के हैं। तो यह था आज का हमारा एक इम्पोर्टेंट लेक्चर जिसमें हमने जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे उनको डिटेल से कवर किया है, उनकी स्थापना, महासचिव, मुख्यालय और उनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उन सभी को भी हमने कवर किए हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमारे यूट्यूब Channel study147 को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कुछ नए टॉपिक की के साथ में। तो मुलाकात होगी नेक्स्ट टॉपिक के साथ में आपसे जल्दी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।